हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel deshi GK tricks में। और दोस्तों आज का वीडियो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह है साइंस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है रक्त परिसंचरण तंत्र। तो दोस्तों हमारे शरीर में रक्त का परिवहन किस तरह होता है, यानी कि कैसे शिराएं हैं जो अशुद्ध रक्त को फेफड़ों तक पहुंचाती है तथा वहां से यह रक्त है वो शुद्ध होकर यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में शुद्ध होकर कैसे धमनियों तक पहुंचता है तथा धमनियां पूरे शरीर में एक शुद्ध रक्त का परिवहन करती है जो हमारे शरीर के विभिन्न अंगों तथा ऊतकों तक पहुंचता है। तो दोस्तों इस पूरी प्रक्रिया को हम आसान भाषा में डिस्कस करेंगे। शायद ही ऐसा यूट्यूब पर वीडियो होगा जो आपको आसानी से इस पूरे टॉपिक को अच्छे से लर्न करा दे। तो दोस्तों वीडियो को जरूर एंड तक देखें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले तो मैं आपको बता दूं कि रक्त परिसंचरण तंत्र की जो खोज की थी वो की थी विलियम हार्वे ने। और रक्त परिसंचरण में जो मुख्य भूमिका निभाते हैं वो है अपने शिराएं तथा धमनियां और हृदय। तो यहाँ पर दोस्तों हम कहानी स्टार्ट करेंगे शिराओं से, ठीक है। तो शिराओं का काम होता है दोस्तों पूरे शरीर से जो भी अशुद्ध रक्त होता है यानी कि जिसमें CO2 gas होती है उसे हम बोलेंगे दोस्तों अशुद्ध रक्त। और जो भी शरीर का जो अशुद्ध रक्त है वो सबसे पहले शिराओं के द्वारा प्रवेश किया जाता है। और जो दोस्तों ऊपरी भाग से यानी कि सिर तथा हाथों से जो अशुद्ध रक्त आता है वो ऊपरी सिरा से आता है तथा पैरों से जो अशुद्ध रक्त आता है वो नीचे वाली सिराओं यानी कि इन्फेरियर वेना कैव से आता है। तो यहाँ से दोस्तों जो सिराओं से अशुद्ध रक्त है वो हृदय के दाएं भाग जो कि दाएं आलिंद तथा दाएं निलय से जाना जाता है, यानी कि हम कहें तो हृदय के चार भाग होता है, ठीक है। यानी कि दाहिने तरफ आपको दो भाग मिलेंगे, दाएं आलिंद तथा दाएं निलय के रूप में, तथा बाएं भाग में भी आपको बायां आलिंद तथा बायां निलय आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले क्या होता है दोस्तों, सिराएं जो भी अशुद्ध रक्त होता है उनको दाएं आलिंद में प्रवेश कराती है और यहाँ से दोस्तों जो अशुद्ध रक्त है वो दाएं नीले में प्रवेश करता है और इन दोनों का मध्य एक वाल्व होता है जिसे त्रिवलनी वाल्व यानी कि ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं। और यहाँ से दोस्तों यह अशुद्ध रक्त है वो एक धमनी के सारे फेफड़ों में पहुंचता है। जैसे कि हम जानते हैं दोस्तों हम श्वास है वो श्वसन नली से लेते हैं और यह श्वास यानी कि ऑक्सीजन के रूप में होती है तथा यह फेफड़ों तक जाती है। तो यहाँ से दोस्तों जो ऑक्सीजन होता है वो पूरे शरीर में प्रवेश करता है तथा इसी प्रक्रिया में दोस्तों यहाँ जो CO2 युक्त रक्त यानी कि जो अशुद्ध रक्त होता है वो ऑक्सीजन के सारे है वो शुद्ध रक्त में बदल जाता है दोस्तों, जिसे हम ऑक्सीकृत रक्त भी कहते हैं दोस्तों। और जो डीऑक्सीकृत रक्त होता है यानी कि जो अशुद्ध रक्त होता है उसका जो कलर होता है वो एकदम से डार्क ब्लू या फिर पर्पल कलर का होता है। और यहाँ से जब यह रक्त है वो O2 यानी कि ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो एकदम से लाल हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों दाएं निलय से जो रक्त आता है वो एक धमनी के सहारे आता है जिसका नाम है पल्मोनरी धमनी, ठीक है। जैसे कि हम जानते हैं दोस्तों शिराओं का काम होता है अशुद्ध रक्त को लेके आना, तो यहाँ पर दोस्तों एक धमनी ऐसी भी है जो कि अशुद्ध रक्त को भी लेके आती है। तो यहाँ दोस्तों दाएं निलय से फेफड़ों तक ले जाने का काम करती है जिसे हम पल्मोनरी धमनी कहते हैं। बेसिकली धमनी का कार्य होता है शुद्ध रक्त को भेजना, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम कह सकते हैं कि यहाँ एक अपवाद है जो कि एक धमनी है पल्मोनरी धमनी, जो कि अशुद्ध रक्त को भी लेके आती है फेफड़ों तक, ठीक है। तो आगे क्या होता है दोस्तों, जो फेफड़ों से जो शुद्ध रक्त बन जाता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में वो जाता है अपना बाएं आलिंद में, जिसे हम लेफ्ट एट्रियम भी कहते हैं। और वहाँ से जो रक्त है वो किस में प्रवेश करता है, बाएं नीले में। और इनके बीच में भी एक वॉल्व होता है जिसे द्विवलनी वॉल्व कहते हैं, यानी कि बाइकस्पिड वॉल्व। और यहाँ से जो शुद्ध रक्त होता है वो धमनियों के सहारे है वो पूरे शरीर में है जो पहुँचाने का काम करती हैं धमनियाँ। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन इस प्रकार के बन सकता है कि हृदय के कितने भाग होते हैं, तो चार भाग होता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो राइट भाग होता है उसमें दायां आलिंद तथा दायां नीले होते हैं और यह पूरा है जो अशुद्ध खून के रूप में होता है, जबकि जो बायां भाग होता है वो पूरा का पूरा शुद्ध यानी कि ओटू युक्त होता है, जिसमें बायां आलिंद तथा बायां नीले होता है, ठीक है। और जो अशुद्ध रक्त को ले आने का काम करती है वो शिराएं लेके आती है, यानी कि जो संपूर्ण शरीर से जो अशुद्ध रक्त आता है वो शिराओं के माध्यम से दायां आलिंद में, फिर दायां आलिंद से दायां नीले में, फिर एक धमनी होती है जिसे हम पल्मोनरी धमनी भी कहते हैं। और इसी के सहारे यहाँ जो खून होता है अशुद्ध वो फेफड़ों में प्रवेश करता है और वहाँ से यह जो फेफड़ों से यानी कि हम श्वास लेने में जो ऑक्सीजन लेते हैं उसी से क्रिया करके यह खून है वो एकदम से शुद्ध रूप हो जाता है, यानी कि यहाँ एकदम से पर्पल से रेड हो जाता है, ठीक है, जिसे हम शुद्ध खून कहते हैं। और यहाँ सबसे पहले है वो बाएं आलिंद में जाता है और वहाँ से यह खून है वो बाएं नीले में जाता है तथा यहाँ से है जो धमनियों के सहारे है जो पूरे शरीर में है जो यह प्रवेश करता है और यह प्रक्रिया चलती रहती है दोस्तों। तो यहाँ से दोस्तों आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। तो सिंपली है जो रक्त परिसंचरण तंत्र में चार प्रकार की चीजें भाग लेती है। एक तो अपना हार्ट, एक होती है सिराएं यानी कि वेंस, और एक होती है धमनियां तथा रुधिर। इनका कार्य होता है दोस्तों पूरे रक्त परिसंचरण तंत्र को नियंत्रित करना। और हृदय होता है वो एकदम से हृदय आवरण नामक थैली में सुरक्षित रहता है और सामान्यतः जो इसका वजन होता है वो 300 ग्राम तक होता है दोस्तों। और दोस्तों अलग-अलग प्राणी और जीवों में अलग-अलग हृदय कोष्ठकों की संख्या होती है, इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया था दोस्तों, तो उसे भी आप जरूर देखें दोस्तों। तो मनुष्य के जो हृदय होता है उसमें चार कोष्ठ होता है और हृदय के जो अगले भाग में दाएं आलिंद तथा बाएं आलिंद होता है, यानी कि जो आगे वाले भाग होते हैं वो आलिंद से होते हैं तथा पीछे वाले भाग होते हैं उसमें नीले होते हैं दोनों, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों आपके क्वेश्चन बन सकता है कि त्रिवलनी कपाट यानी कि ट्राइकस्पिड वॉल्व है वो हृदय के किस तरफ होता है, तो यह होता है दोस्तों दाएं तरफ, यानी कि हृदय के दाएं तरफ तथा दाएं आलिंद तथा दाएं नीले के बीच में। और इसके अलावा दोस्तों आपके क्वेश्चन बन सकता है कि द्विवलनी कपाट यानी कि बाइकस्पिड कपाट है वो हृदय के किस तरफ होता है, तो ये होता है दोस्तों आपके लेफ्ट साइड में, यानी कि बाएं आलिंद तथा बाएं नीले के बीच में, यानी कि लेफ्ट एट्रियम तथा लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। और जो हृदय के जो दाएं भाग होता है वो एकदम से अशुद्ध रक्त यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड युक्त होता है तथा बायां भाग होता है वो एकदम से शुद्ध रक्त यानी कि ऑक्सीजन युक्त होता है दोस्तों। और इसे है जो दोस्तों विभिन्न डायग्राम में नीले युक्त जो रक्त होता है वो अशुद्ध रक्त को परिभाषित करता है तथा रेड एकदम से लाल कलर का होता है उसे शुद्ध रक्त के रूप में परिभाषित किया दोस्तों।
जबकि अशुद्ध रक्त का कलर है वो एकदम से ब्लैकिश ब्लू कलर का यानी कि गहरे पर्पल कलर का होता है, जबकि शुद्ध रक्त है वो एकदम से लाल होता है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि सिराएं यानी कि जो वेंस का काम होता है वो शरीर से जो भी अशुद्ध रक्त है वो हृदय तक ले जाने का होता है दोस्तों। और इसमें जो अपवाद है एकमात्र वो है अपना पल्मोनरी सिरा, जो कि अशुद्ध रक्त लेके नहीं जाती है, उसमें होता है एकदम से शुद्ध रक्त, यानी कि पल्मोनरी सिरा है वो फेफड़ों तथा बाएं अलिंद के बीच में होती है दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो धमनियाँ होती है वो हृदय से जो भी शुद्ध रक्त बनता है वो विभिन्न रक्तवाहिनियों के सहारे है जो पूरे शरीर में फैलाने का काम करती है, वो धमनियाँ करती है। और इसके अलावा दोस्तों धमनी का एक अपवाद है, यानी कि धमनी होती है वो शुद्ध रक्त को ले जाने का काम करती है, पर एक अपवाद के रूप में एक धमनी है जिसका नाम है पल्मोनरी धमनी, जो कि दाहिने निलय तथा फेफड़ों के मध्य होती है और यह है जो दोस्तों अशुद्ध रक्त को लेके जाती है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो इसे दिल से लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो कैसी थी और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों वीडियो को। मिलता है दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।